तो चलिए बात करेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जबरदस्त गया था। इनके अलावा कल ही मैंने बोला कि इसमें जीएल आएगा भैया, एक नहीं बल्कि देखो कितने सारे जीएल आए, एक दो तीन चार पाँच छः, इनके अलावे यहाँ से भी देख सकते हो, यानी एक मुकाबले में करीबन देखा जाए पंद्रह से बीस जीएल आए हैं और बहुत सारे लोग लाए हैं। और मैंने पहले ही कहा कि ये मैं जीएल जैकपॉट है, सारा कुछ मैंने वीडियो पे भी बताया, आईडियो पे भी, टीम भी दिया और आप लोगों ने इनका फ़ायदा भी उठाया, तो बहुत खुशी मिलती है। इनके अलावा एक डेज और पहले जीएल बोला गया तो वहाँ पर भी लोगों ने जीएल विन किया। यानी जब जब मैंने डोमेस्टिक मैच में जीएल विन के लिए बोला वो मैं जीएल विन हुआ। अब जो कोशिश ही ना करे, खेले ही ना, तो उनका क्या कहना। तो मेरे भाई लास्ट इंडिया मैच भी हम लोगों के लिए अल्ट्रा क्लीन स्वीप रहा, कोई इर्द गिर्द नहीं, सारे लोगों ने विन किया। ट्रेडिंग में भी रियल इलेवन पे मैंने बोला कि साउथ अफ्रीका विन करेगा, वहां पर भी हम लोगों ने जबरदस्त विन किया। अब देख सकते हो मैंने बोला साउथ अफ्रीका विन करेगा, आप लोगों को भी बताया, आप लोगों ने भी विन किया। मैं मुझे यहाँ पर देखो पचास हज़ार ईजी आ गया, सिर्फ हाँ और ना में जवाब दिया, क्या इंडिया विन करेगा, हमने बोला नहीं, और पैसा आ गया। तो मेरे भाई हर जगह हर एप्लीकेशन में अच्छा जा रहा है और एक्सचेंज 22 भी बढ़िया जा रहा है। अब उम्मीद करेंगे तीसरा टी ट्वेंटी से भी ज़्यादा ज़बरदस्त ये, सॉरी दूसरा टी ट्वेंटी से भी ज़्यादा ज़बरदस्त ये तीसरा टी ट्वेंटी जाए। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी एक शानदार टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है ना मेरे भाई, सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे देता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है मेरे भाई, जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते हो, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोर का ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे मोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर ब्लू कलर में आपको दिख रहा है टेलीग्राम चैनल का लिंक, इसी पे क्लिक कर देना है। मेरे भाई जैसे क्लिक करोगे ये टेलीग्राम चैनल पचपन पॉइंट आठ के सब्सक्राइबर वाले पे आ जाओगे, जो कि ओरिजिनल है और आपको फेक से रहना है, बिल्कुल सावधान। फ्री का फायदा यहाँ आकर आप उठा सकते हो। तो दोस्तों अगला मुकाबला जोहान्सबर्ग में खेला जाएगा, वहां पर भी आपको पता है कैसी पिच होती है। फास्ट गेंदबाजों के स्पिनर को थोड़ी हेल्प मिलती है, लेकिन बल्लेबाजों के अनुकूल होता है। ज़्यादा कुछ देखने की जरूरत नहीं, सीधे देखो भाई जायसवाल, शुभमन गिल, इन दोनों में देखा जाए तो हमारा जहां तक मानना है इस बार दोनों बढ़िया करेगा। सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह में कोई एक जाएगा फ्लो, बाकी अभी प्रिडिक्शन वक्त हम समझेंगे। तो इस प्रकार से रहा फर्स्ट टी ट्वेंटी। इनके तरफ से जी कोटजी एकमात्र बढ़िया गेंदबाज रहेगा। वैसे दो गेंदबाज की वापसी हो रही है, एक है एन बर्गर और वो वर्तमान नाम का है, तो दोनों का करियर रिकॉर्ड तो अच्छा है, खासकर एन बर्गर ठीक ठाक रहेगा। बाकी यहाँ से देखोगे शमसी इंपोर्टेंट रहेगा, एक ही विकेट लेंगे, लेकिन भैया जिस तरह से इन्होंने दबाव बनाया ना, देख के मजा आ गया। इसी का नतीजा रहा कि मकरम ने तीन, तीन ओवर डाल गया।
अब यहाँ से देखोगे मकरम ने तीन ओवर डाला, दो ओवर काफ़ी अच्छी थी, आखिरी ओवर में दो छक्के लगे, इस वजह से महंगा थोड़ा सा ये साबित हो गया, नहीं तो गेंदबाजी तो ये अच्छा कर रहा था। साउथ अफ्रीका रिजा हेंड्रिक्स को मैंने बोला बढ़िया करेगा, ब्रिज के अच्छे लाइन में दिखाई दे रहे थे, दुर्भाग्य तरीका से ये रन आउट हो गया, तो थोड़ा सा इस पर आप विचार करना। मकरम इंपोर्टेड रहेगा, क्लासेन भी इंपोर्टेड रहेगा। डेविड मिलर पहले बल्लेबाजी साउथ अफ्रीका करेगा तो इंपोर्टेड रहेगा क्योंकि ज़्यादा मौका मिलेगा, वैसे बल्लेबाजी ही ना है सेम टी स्टूबस के साथ भी। इंडिया की गेंदबाजी में देखो मोहम्मद सिराज ठीक ठाक है, ए सिंह ठीक ठाक है, लेकिन पहले गेंदबाजी इंडिया करेगा तो फिर इन दोनों को ट्राई करना है। बाकी रविंद्र जडेजा, मुकेश कुमार, कुलदीप यादव के ऊपर इन तीनों में से किसी दो को पिक कर सकते हो। मेरे भाई ऐसे मुकाबले में ज़्यादा स्कोर कार्ड, बड़ा रिकॉर्ड वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं, ज़रूरत है तो कॉम्बिनेशन क्या सेफ सटीक बनता है। लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर कर लो, क्योंकि DREAM11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ, डिस्काउंट वगैरह जो भी आता है। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। अब चलिए बात करते हैं इंडिया का सेफ प्लेयर कौन सा होने वाला है जो कि टीम पे होना चाहिए। तो सबसे पहले सूर्य कुमार यादव, शुभमन गिल, हालांकि शुभमन गिल सस्ते में गया लेकिन सेफ प्लेयर की सूची में आता है कि होना चाहिए। रविंद्र जडेजा भी चलेगा। इनके अलावा यहाँ से देखो कुलदीप यादव ठीक ठाक है, बाकी अन्य साउथ अफ्रीका के ऊपर चलते हैं। तबरेज़ शम्सी आएगा, इनके अलावा एडम मकरम आएगा, इनका एक आएगा जी कोटजी, जिनको हम लोगों ने सॉरी जी कोटजी तो खेलने ही वाला नहीं है यार, क्या मैं तो यहाँ से इनका खेलेगा एन बर्गर, वो वर्तमान खेलेगा। इनके अलावे ज़्यादा कोई खास लगा नहीं, यहाँ से रिजा हेंड्रिक्स और विकेट कीपर में हेनरी क्लासेन ही बेस्ट होगा। तो फिलहाल के लिए ये आठ प्लेयर सेफ की सूची में जो कि टीम में ट्राई करना चाहिए। वैसे सेफ की सूची में इन दोनों में से किसी एक को लेने वाला हूँ तो वो मैं समझूंगा क्या बोलता है लाइन नंबर। अब देखो इंडिया पहले गेंदबाजी करेगा तो ए सिंह आ जाएगा, हम लोगों के टीम पे ए सिंह यहाँ से आ जाएगा। सिलेक्शन बेसिस पे बिल्कुल मत जाना, इंडिया पहले गेंदबाजी करे तो। अब इस स्थिति में इंडिया पहले गेंदबाजी करेगा तो साउथ अफ्रीका जाहिर सी बात है पहले बल्लेबाजी करेगा तो डेविड मिलर आ जाएगा, यहाँ तक सही है। अब इंडिया का एक प्लेयर मैं लेने की सोच रहा हूँ, तो इंडिया पहले गेंदबाजी कर रहा था, तो यहाँ से मैं वाई जायसवाल के ऊपर जाने वाला हूँ, क्योंकि पहले गेंदबाजी में टॉप तीन को पिक कर, हो सके टॉप तीन से फिनिश कर दे। अब यही बात करें, अगर यदि साउथ अफ्रीका पहले गेंदबाजी करेगा तो इनको ड्रॉप करके मैं एन बर्गर को पिक करूंगा।
और ऐसे स्थिति में डेविड मिलर को ड्रॉप करके इंडिया का जो एक्स्ट्रा प्लेयर है रिंकू सिंह या फिर तिलक वर्मा, उनके ऊपर चला जाऊंगा, क्योंकि ऐसी स्थिति में हो सकता है डेविड मिलर का बल्लेबाजी ना आए। और कुछ बड़ा रिस्क कुछ नया तो एम ब्रिड्सके को इनके जगह ले सकता हूँ। तो ये सब ट्रम्प कार्ड के रूप में काम करेगा। देखो कैप्टन बेसिकली मुझे लगता है एडम अक्रम से बेहतर कैप्टन कोई नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ देखा जाए बल्लेबाज तो बढ़िया है ही और कुछ ओवर करके देते हैं, तो कैप्टन एडम अक्रम होगा। अब टॉस का रोल के अनुसार हम लोग वीसी देने वाले हैं, लेकिन इस मैच के लिए वीसी देखा जाए तो ये दो ही मुझे नजर आते हैं, शुभमन गिल और रिजा हेंड्रिक्स। थोड़ा रुक कर खेलते हैं, संभल कर खेलते हैं, अच्छा खेलते हैं। तो दोस्तों खैर कोई नहीं, आप ये टीम सेव करके रखो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing 11 पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे भाई मिलकर प्रॉफिट कमाएं।